हेलो एवरीवन, नमस्ते, आदाब एंड सत श्री अकाल। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो देखिए जी, आज दिन है फ्राइडे और अभी शाम के मैं अगर आपको बताऊँ तो शाम के साढ़े चार हो रहे हैं। साढ़े चार पौने पाँच का मतलब बीच का टाइम है। फोर थर्टी सेवन हुए हैं अभी। तो अभी मैं आई हूँ छत पर। आज सुबह से मैंने कोई भी व्लॉग शूट नहीं किया। एक तो मेरा मन नहीं था, पता नहीं क्यों। कई बार, कई कई बार कुछ वजह भी नहीं होती, लेकिन फिर भी हमारा मूड सा ख़राब रहता है। कुछ करने के लिए दिल भी नहीं करता है। तो आज मैंने ज़्यादा कुछ काम भी नहीं किया। नीचे बस सिलाई जो कटिंग की हुआ एक सूट था, बस वही सिलाई किया और कुछ भी नहीं किया। दो तीन दिन से ऐसे ही चल रहा है कि पता नहीं क्यों ऐसा क्यों हो रहा है। यहाँ पर कौआ जो है कै कै कर रहा है और शायद उसको भी मुझे ही डिस्टर्ब करना है। तो अभी जो है मैं छत पर आई हूँ क्योंकि मैंने धूप में रखा हुआ था मसाला सूखने के लिए। मुझे गरम मसाला जो पीसना है वो तो वो मैंने अपने हस्बैंड से मंगवा लिया था। तो अभी मुझे वो पीसना है तो मैं उसको लेने आई हूँ और साथ में जो है काली इलायची होती है बड़ी वाली, वो भी चाय वगैरह में काम आती है तो वो भी मुझे पीसनी है। वो धूप में मैंने रखी थी क्योंकि अगर धूप में रखकर मसाले को पीसो तो काफ़ी अच्छे से पीस जाता है और मतलब ना इसमें थोड़ा सा दरदरापन भी नहीं रहता, बिल्कुल मुलायम सा पीस हो जाता है। तो अभी मैं छत पर आई हूँ और मंजा भी यहाँ पर हम दोपहर में बैठकर हमने लंच किया था तो ये मंजे ही जो मंजा आप लगा लीजिए, मंजी या चारपाई, ये पड़ी हुई है यहाँ पर। हमारी पंजाबी में हम इसको मंजा बोलते हैं तो वैसे चारपाई हिंदी में बोलते हैं। तो ये भी मुझे उठाना है, टाइसन के टावल वगैरह सूखने के लिए डाले थे, वो भी उठाऊँगी। और अभी जो है अंधेरा होना स्टार्ट हो जाएगा क्योंकि मौसम चेंज हो रहा है तो उस वजह से सूरज भी जल्दी छुप जाता है और ठंड होनी शुरू हो जाती है। तो चलिए, मैंने संडे को लगाए थे सभी गमलों में पौधे तो कुछ गमलों में तो पहले थे ही तो उनको अच्छे से कर दिया था, उनकी गुड़ाई वगैरह कर दी थी। और कुछ जो खाली गमले थे उनमें लहसुन वगैरह, प्याज वगैरह लगाए थे, क्योंकि प्याज वगैरह या लहसुन वगैरह की जो वो हरी कलियाँ होती, पता नहीं क्या होती हैं जो ऊपर से निकलती हैं, मुझे नहीं पता हिंदी में क्या कहते हैं उसे। हम पंजाबी में उसको कहते हैं जैसे लहसुन दियाँ भूका, प्याजा दियाँ भूका ना। अगर किसी को पता है तो मुझे बताना कि हिंदी में क्या कहते हैं उसे। तो वो जो है मैंने लगाई थी ताकि निकल आए और फिर सर्दी में काफ़ी अच्छा लगता है जब अगर दाल वगैरह में उनका तड़का लगाएँ तो।
तो अभी मुझे जो है ग्रो बैग लेके आने हैं और शायद देखूँगी यहाँ से अगर नहीं मिले तो फिर मैं ऑनलाइन ही मंगवाऊँगी और फिर ऊपर वाली छत पर जो है ग्रो बैग लगाऊँगी, उसमें मिर्ची वगैरह, धनिया वगैरह लगाऊँगी क्योंकि घर का खाना अच्छा होता है और कई बार मार्केट से फिर नहीं मिलता तो जब ज़रूरत होती है तो फिर हम घर से अपना यूज़ कर सकते हैं। तो इस वजह से पहले मैंने गमलों में लगाया था, लेकिन अभी गमलों में मैंने पौधे लगा दिए हैं फूलों वगैरह के और ऐसी सीढ़ियों पर रखे हैं तो भरे भरे गमले अच्छे लगते हैं। सो इस वजह से फिर ग्रो बैग में उगाऊँगी। तो चलिए अभी आपको मैं दिखाती हूँ सूरज, अपना आसपास मसाला जो मैंने धूप में रखा है वो और पौधे, फिर नीचे चलते हैं और फिर देखते हैं कि आज क्या क्या काम होता है क्या क्या नहीं। और आज का, आज तो मैं नहीं, कल कल है सैटरडे। तो कल शायद मैं जो है आपको जो पेंट वाली हमारी बस वो बास्केट होती है, बकेट आप लगा लीजिए, जो बाल्टी होती है पेंट वाली, वो अमूमन हमारे घरों में पड़ी होती हैं ढक्कन के साथ। तो उसका मैं जो है आपको एक सीटिंग डफली जैसे मार्केट में सीटिंग वो आते हैं ना, बीम बैग की तरह हम यूज़ करते हैं सीटिंग के लिए, स्टूल से आते हैं, तो वैसे हम बना सकते हैं। तो वो वीडियो आपके साथ मैं कल शूट करूँगी तो संडे को शेयर करूँगी, मतलब सैटरडे को शूट करूँगी और संडे को शेयर करूँगी, क्योंकि जो ये वाली वीडियो है ये मे बी संडे को जाएगी, क्योंकि कल सैटरडे है, कल जाएगी मेरी कल वाली वीडियो और ये वाली वीडियो मंडे को जाएगी। और हो सका तो व्लॉग की वीडियो मैं एक दिन लेट डाल दूँगी। पहले जो है वो जो डीआईवाई है जो वो भी हम बनाना है जो भी, तो पहले उसकी डाल दूँगी। तो चलिए जी, बातें हो गई बहुत, अब करते हैं काम। तो चलिए फिर शुरू करें काम। तो देखिए जी, यहाँ छत पर ये मेरा मसाला मैंने डाला हुआ है और इसको अच्छी तरह से अब धूप लग चुकी है तो इसको मैं नीचे ले जाऊंगी। यहाँ इलायची वगैरह ये भी सूख गई हैं और मेरे हस्बैंड ने जो पिछले साल के पटाखे हैं ये धूप में डाले हुए हैं, पता नहीं चलेंगे या नहीं, तो वो चला लेंगे जब चलाने होंगे उनको। तो सूरज देखिए छिपने वाला है, बस वहाँ पहुँच गया है, अब कभी भी छुप जाएगा। अंधेरा जो थोड़ा थोड़ा होना स्टार्ट हो गया है। यहाँ टाइसन का जो टावल है पैर वगैरह साफ़ करने का वो है, तो इसको उठाऊंगी क्योंकि टाइसन के पैर ऊपर आकर धोते हैं। और यहाँ पर दो नीचे के गमले हैं, ये सारे चारों पांचों, इतनी दो गमले और भी हैं। तो नीचे के जो इंडोर प्लांट हैं ये सब सूख गए थे, तो ऊपर लाकर मैंने रख दिए। एक तो देखिए बिल्कुल सूख ही गया, एक में मैंने जो है लगा दिया है पौधा दोबारा से, क्योंकि ये मैंने क्योंकि ये मैंने जो है एक जार में लगा रखा था, ये पानी में भी अच्छे से हो जाता है इस वजह से। तो वो पानी से मैंने निकाल कर इसमें लगा दिया गमले में। मनी प्लांट भी मेरी अच्छे से ग्रो हो रही है एक, और इसकी कटिंग मैंने दूसरे गमले में भी लगा दी ताकि गमले भरे भरे रहें। और यहाँ सबसे पहले तुलसी, क्योंकि तुलसी का यूज़ ज़्यादा होता है चाय वगैरह बनाने के लिए भी, और अच्छी भी होती है, घर में होनी चाहिए। कोई भी हम काढ़ा वगैरह बनाना हो उसमें यूज़ होती है, इस वजह से यहाँ पर लगाया है मैंने लहसुन। लहसुन की ये कलियाँ जो हैं अभी फूटनी शुरू हो गई हैं, उगना शुरू हो गया है। और ये वाला पौधा मुझे नहीं मालूम किस चीज़ का है, क्योंकि ये अपने आप उगा था तो मैंने इसको अच्छे से इसकी गुड़ाई वुड़ाई कर दी है और सेंटर में कर दिया है गमले के। नेक्स्ट है ये मैंने लगाई है अभी अभी ये लगाया है संडे को ही, मतलब परसों को संडे फिर दोबारा से है, लेकिन जो पिछला संडे गया है वहाँ मैं तब मैंने लगाया था। ये मैंने लगाया हुआ है पुदीना, और पुदीना भी अभी जो है हरा होना शुरू हो गया है, तो आगे आगे जो है अच्छे से ग्रो कर जाएगा। यहाँ पर मैंने प्याज लगा रखा है, और प्याज की ये ऊपर से जो होती हैं इनकी हम कटिंग कर कर फिर इसका तड़के में यूज़ करते हैं। मुझे नहीं मालूम इसको हिंदी में क्या कहते हैं, अगर आपको मालूम है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, तो मैं आपके कमेंट का वेट करूँगी। तो ये है जी पत्थर चट का पौधा, हिंदी में मुझे इसको भी नहीं मालूम क्या कहते हैं। इसका भी कई काढ़े वगैरह में यूज़ होता है और इसको और भी कई यूज़ होते हैं। और ये पौधा जो मैंने आपको बताया कि मैंने पानी में लगा रखा था, ये दो इधर भी मैंने निकाल कर ला दी, लगा दी। और ये मैं जो है नर्सरी से लेके आई थी फ्लावर के पौधे, ये उसने बोला था कि अभी मार्च अप्रैल तक चलेंगे ये वाले पौधे। तो ये मैं चार पौधे लाई थी, एक ये पिंक फ्लावर वाला है, ये थोड़ा सा पर्पल सा फ्लावर है, इसमें कलर अभी नहीं आ रहा है अच्छे से, तो आपको मैं दिखाती हूँ। ये देखिए थोड़ा सा पर्पल सा वाइन सा इसका शेड है। आ, किसी दिन मॉर्निंग में मैं आपको दिखाऊंगी जब अच्छे से धूप निकलेगी तब। तो ये इसका थोड़ा सा पर्पल सा लुक शेड है। ये नेक्स्ट है वाइट वाले, तो ये तीन पौधे हो गए। और ये है लास्ट रेड कलर का, ये चौथा पौधा। तो ये मैं चार पौधे ही लाई थी और चारों के चारों मैंने लगा दिए। उस नेक्स्ट है ये है खाली गमला, क्योंकि इसमें मैंने जो है गेंदे के फूल का बीज डाल रखा है। अभी देखती हूँ उगते हैं या नहीं। और ये ऊपर दो जो गमले हैं इनमें मैंने एलोवेरा लगा रखा है, तो ये काफ़ी अच्छे से पहले से ही ग्रो कर रखा है। तो ये थे लास्ट हमारे गमले, और उससे ऊपर आ जाती है हमारी ये टंकी वाली छत।
तो ये देखिए, ये पूरी छत हमारी खाली है। तो यहाँ पर हमारा आना जाना कम होता है तो इस वजह से यहाँ पर मैं जो है ग्रो बैग लगा लूँगी और ग्रो बैग लगाकर फिर यहाँ पर अच्छे से हम कर सकते हैं। आ, मतलब खेती वगैरह या कुछ भी अगर हमने बीजना हो तो। तो देखिए जी मैं छत पर आ गई हूँ और छत पर आकर अभी आपको दिख रही होगी कि मेरे मुँह पर धूप पड़ रही है। तो मैं आपको शहर दिखना कि देखिए ये सारा हमारा शहर है इधर से ये इधर तक और काफ़ी वो मिनी सेक्रेटरीट है और साथ में ये हमारे घर के पास में ही गुरु का घर है और ये हमारे पीछे के मोहल्ले सब भरे पड़े हैं। देखिए कितना कंजस्टेड सा लग रहा है और वो जो आपको बिल्डिंग दिख रही है ये वाली, ये है अमन हॉस्पिटल, जो लोग होशियारपुर से होंगे उनको। तो चलिए अब मैं चलती हूँ नीचे। आज मैंने डाला था ये वाला सूट अपनी शादी का ही और मुझे नीचे जाने में बहुत डर लगता है क्योंकि तीसरी चौथी मंजिल से नीचे जाना बहुत ही आ, मतलब अजीब सा लगता है। तो मैं बहुत धीरे धीरे जो है सीढ़ियाँ उतर रही हूँ और साथ साथ में आप देख लीजिए पौधे। मैं कभी कभी आती हूँ इस छत पर, मुझे ज़्यादा इस छत पर आना पसंद नहीं है, मैं नीचे वाली छत पर ही जो है ज़्यादा रहती हूँ। तो बस यहाँ पर आकर कॉन्फिडेंस आ जाता है फिर तेज़ उतरने का। तो चलिए जी मैं सब मंजे वगैरह उठा दूँ और फिर जो है आपसे बात करती हूँ। तो देखिए जी अभी मैं छत से जो है आ, मसाला वगैरह ले आई हूँ, मसाले को पीसूँगी, लेकिन उससे पहले मैं दूध वगैरह को बॉईल करने के लिए रखूँगी और दही वगैरह जो भी जमाना है वो करूँगी, दही को बनाने के लिए रखूँगी। तो सबसे पहले करूँगी मैं दूध का बर्तन खाली। तो चलिए फिर लगते हैं अपने कामों में।
तो देखिए जी, दूध मैंने उबालने के लिए रख दिया है, गैस वगैरह मैंने यहाँ सारा प्लेटफॉर्म साफ़ कर दिया, बर्तन मैंने यहाँ पर मांज दिए हैं, दही मैंने जमाने के लिए रख दिया है और ये ऑयल अभी ठंडा हो रहा है तो अभी इसको मैं नहीं निकालूँगी क्योंकि रात को मुझे शायद आ, कुछ फ्राई करना पड़ जाएगा क्योंकि मेरे हस्बैंड बोल रहे थे कि उनको कुछ हैवी खाने का मन है तो देखती हूँ रात में खाएँगे या मॉर्निंग में जब वो कहेंगे तो मैं तब जो है उनको बना दूँगी। तो अभी मैं आई हूँ इस रूम की, मुझे विंडो लगानी है क्योंकि अभी ठंड हो, होने लग गई है। सो अभी जो है मैं रूम की विंडो लगा दूँगी और आ, मुझे जो मैंने किचन का काम ख़त्म कर दिया है आ, मैंने लास्ट व्लॉग में आपके साथ शेयर किया था पालक कोफ्ता जो वो मैंने बना लिया है। और पालक कोफ्ता तो बना लिया है लेकिन मुझे क्या है अभी कपड़े धुलने के लिए बस मेरा एक काम पेंडिंग बचा है, वो है मुझे कपड़े धुलने हैं। तो कपड़े मैं आज सुबह में नहीं वॉशिंग मशीन लगाई, आज मैं रात को लगाऊँगी। उसका एक कारण ये है कि जैसे मैं मॉर्निंग में चली जाती हूँ बुटीक में तो दोपहर को मैं आती हूँ। तो क्या होता है कि मैं नीचे तो ले जाती हूँ कपड़े, नीचे धुलने के लिए भी लगा देती हूँ और वॉशिंग मशीन का तो काम है धुलना, वो धुल भी देती है। सो क्या होता है कि मैं वहाँ धुल देती हूँ तो मुझे दोपहर को ऊपर आना होता है तो दोपहर तक आती हूँ, फिर लंच लंच बनाकर करते करते शाम हो जाती है चार बजे, तब तक धूप चली जाती है। तो धूप चली जाती है, फिर अगले दिन कपड़े सूखने डाले जाते हैं तो फिर कोई वो वजह नहीं रह मतलब मज़ा नहीं रहता कपड़ों को सूखने डालने को, क्योंकि अभी मैं रख धोकर रख दूँगी, अभी रखे पड़े रहेंगे, फिर वो इकट्ठे से उनमें कितने वल पड़ जाते हैं, स्मेल तो खैर नहीं आती, सर्फ में धुलते हैं तो उससे ऐसी स्मेल नहीं आती। नॉर्मल सर्फ में अगर धुलकर रख दें तो फिर स्मेल आती है, लेकिन ये एरियल लिक्विड का मैं यूज़ करती हूँ, इससे रखे धुले हुए रखे रहें तो इनसे स्मेल भी नहीं आती। और सबसे बेस्ट मुझे लगते हैं पॉड पॉड से धुलती हूँ तो बिल्कुल भी नहीं स्मेल आती, ज़रा सी भी कुछ भी, और उससे कपड़े भी इतने अच्छे धुले जाते हैं। अगर आप देखना चाहते हैं तो मैं आपके साथ अपना पॉड्स का एक्सपीरियंस भी शेयर कर सकती हूँ, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में वो भी बताइएगा कि आप देखना चाहते हैं कि सर्फ सर्फ लिक्विड डिटर्जेंट या पाउडर डिटर्जेंट या पॉड्स, इनमें से कौन सी चीज़ बेस्ट है। सो मैं आपके साथ वो भी शेयर कर दूँगी। तो फिर मैंने सोचा कि रात को वॉशिंग मशीन लगा दूँगी, रात को फिर अपने आप धुलते रहेंगे। सुबह जब भी टाइम लगेगा निकाल कर ले आएँगे, क्योंकि हम सात बजे से काम अपने स्टार्ट कर देते हैं और नौ बजे तक हमारा सारा काम ख़त्म हो जाता है। घर का झाड़ू पोछा सुबह का मतलब बर्तन, नहाना धोना, नाश्ता रह जाता है, वो हम लेट करते हैं। तो सुबह में ही फिर कपड़े ले आकर जब धूप सेकने के लिए छत पर जाएँगे तो तब सूखने डाल देंगे। ऐसा भी हो सकता है कि जो मेरी ऊपर सेमी वॉशिंग मशीन है मैं उसमें भी धुल सकती हूँ। कल मेरा शायद मन है कि बुटीक को बंद रखा जाए, क्योंकि थोड़ा सा लड़कियों को भी रेस्ट चाहिए थी। शादियों के कपड़े हमने इतनी जल्द जल्दबाजी में निकाले तो काफ़ी ओवर टाइम किया है हमने, तो हमने सोचा कि क्यों ना एक दिन रेस्ट कर ली जाए, क्योंकि संडे को फिर सब घर पर होते हैं तो इतना अच्छे से रेस्ट की नहीं जाती और संडे को फिर सबको छुट्टी होती है तो कुछ स्पेशल बनाने को भी दिल करता है, तो स्पेशल कुछ बनाने में जो है अपनी वाट लग जाती है। तो इस वजह से देखती हूँ कल क्लोज़ रखूँगी तो फिर मैं ऊपर मैंने सेमी जो रखी हुई है मेरी वॉशिंग मशीन, वो एक बार में ही सब कपड़े धुल देती है, क्योंकि वो 9.5 के जी की है, तो वो फिर मुझे दो दो बार नहीं धुलने पड़ते, एक बार में ही सब कपड़े धुल जाते हैं। तो शायद कल मैं उसमें भी धोऊँ, तो अभी मेरा कुछ विचार नहीं है, देखते हैं कि शाम तक क्या विचारधारा बनती है। तो अभी जो है मैंने दूध वगैरह रख दिया, दूध को टाइम लगेगा उबलने मैंने। और ये मेरे कपड़े पड़े हैं प्रेस के, बाकी तो कल मैंने तह वह लगा कर सब रख दिए थे, बाकी सब सारा घर सुबह में ही साफ़ कर दिया है, सब कुछ चकाचक है। तो अभी मैं थोड़ा टाइम करूँगी आराम और देखती हूँ जो मुझे कल सुबह में वीडियो अपलोड करनी है सैटरडे में, तो वो मुझे एडिट करनी है, तो वो थोड़ी सी एडिट करूँगी और उसके बाद फिर करती हूँ बाकी के काम। तो चलिए फिर मिलती हूँ मैं आपको कुछ टाइम बाद।